नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे इस YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि महिलाओं के किस अंग में कभी भी उंगली मत करना, हो जाओगे बर्बाद। आपका जीवन स्वर्ग से नरक बनने में बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा। इसलिए मित्रों, आप हो जाएं सावधान। दोस्तों, यदि आपने अभी तक ये नहीं जान पाया है कि महिला के किस अंग में उंगली करना अशुभ माना जाता है, जिससे देवी देवता भी नाराज होते हैं, तो आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। मित्रों, सबसे पहले तो हम आपको एक जरूरी जानकारी देना चाहेंगे। यदि आप अपने जीवन में लाखों करोड़ों कोशिशें कर चुके हैं, फिर भी आप अमीर इंसान नहीं बन पा रहे हैं, आप गरीबी के दलदल में धंसते चले जा रहे हैं और आप उससे ऊपर निकलने का बिल्कुल भी नाम नहीं ले पा रहे हैं, तो आपको मैं आज एक ऐसा टिप्स बताने जा रहा हूं जो आपको बहुत जल्दी मालामाल बना देगा और आपका जीवन नर्क से स्वर्ग बना देगा। दोस्तों, यदि आप शादीशुदा हैं तो ये जानकारी आपके लिए अति लाभदायक है। मित्रों, आपको करना है रोजाना सुबह उठकर स्नान करने के बाद देवी लक्ष्मी की पूजा अवश्य करनी चाहिए। यदि मित्रों आप शादीशुदा हैं तो आपको अपनी पत्नी के साथ पूजा करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों हमारे हिंदू शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को देवी लक्ष्मी के समान शुभ और मंगलकारी माना गया है। और यदि आप उनके साथ पूजा करेंगे तो आप देवी लक्ष्मी को बहुत ज़्यादा प्रसन्न करेंगे और आपकी मनोकामनाएं बहुत जल्दी पूरी हो जाएंगी और आपके कारोबार में भी तरक्की होने लगेगी। अब दोस्तों आइए जानते हैं महिला के किस अंग में उंगली करने से पूरा घर तबाह बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, यह बात तो सभी लोग जानते हैं कि महिलाओं को देवी का दर्जा दिया जाता है, इसका सम्मान प्रत्येक घर में किया जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि जिस घर में महिलाओं की इज्जत की जाती है तो वहाँ माता लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है और उन्हें खूब धन मिलता है। वहीं दूसरी तरफ जिस घर में महिलाओं का तिरस्कार किया जाता है अथवा उन्हें परेशान किया जाता है तो उस घर से माता लक्ष्मी कोसों दूर रहती है। महिलाओं की इज्जत करने के साथ ही शास्त्रों में यह भी बताया गया है कि महिलाओं के किस अंग को छूना नहीं चाहिए। तो आइए जानते हैं उस अंग के भी बारे में।
शास्त्रों के अनुसार वो चीज कोई और नहीं बल्कि महिला के अंदर उनकी नाभि होती है। शास्त्रों में बताया गया है कि माता पार्वती की सभी शक्तियां उनकी नाभि में छिपी हुई रहती हैं और महिलाओं को देवी का दर्जा दिया गया है। इसी कारण से महिलाओं की नाभि को छूना एक प्रकार से पाप ही माना जाता है। इससे ऐसा माना जाता है कि आप महिला की शक्ति पर प्रहार कर रहे हैं। बस यही कारण है कि शास्त्रों में महिलाओं की नाभि को छूना पाप माना जाता है और ऐसा करने वाला पुरुष महापाप का भागीदार बनता है। साथ ही उसे अनेक प्रकार के कष्ट भोगने पड़ते हैं। साथ ही साथ ऐसा भी माना जाता है कि स्त्री की नाभि छूने से पुरुष की बर्बादी कभी भी हो सकती है। यहाँ तक कि ऐसा पुरुष स्वयं ही अपनी मृत्यु का कारण भी बन सकता है। तो मित्रों, हमारा आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियो बस यहीं तक था। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।